जी, दिल्ली में आपको सबसे ज्यादा क्या पसंद आता है? क्या कुछ खाना भी पसंद आता है दिल्ली का?
हाँ, जब मैं इंडिया के बाहर हूँ मैं हमेशा मसाला डोसा मिस करती हूँ।
कुछ और भी पसंद है? क्योंकि दिल्ली तो चाट के लिए मशहूर है। अगर आप समझती हैं चाट, आप मुखर्जी नगर रही हैं।
वो चाट और छोले भटूरा वगैरह काफ़ी अच्छे लजीज खाना आ, मुझे मिस करती हूँ जब मैं बाहर हूँ।
प्रधानमंत्री मोदी की अपील पर इस पूरे साल को ग्लोबली मिलेट ईयर के तौर पे मनाया जा रहा है और आज हेल्थ इश्यूज और मिलेट्स को लेकर बातें हो रही हैं और जी ट्वेंटी के भी समिट के दौरान ऐसा कार्यक्रम है कि मिलेट्स की बहुत सारी डिशेस जो हैं वो मेहमानों के सामने रखी जाएँगी। अब आपने छोले भटूरे का नाम लिया, आपने मसाला डोसा का नाम लिया, तो इस मिलेट और हेल्थ को लेकर पश्चिमी देशों में कितना असर है?
हाँ, असल में अमेरिका में भी ऐसे एंशिएंट ग्रेन्स की बात हो, होती रहती है और ये भी है कि मिलेट्स कम पानी इस्तेमाल करते हैं और जब हम जलवायु पर, परिवर्तन ये माहौलियाती तब्दीली के बारे में बात करें तो हम ज़रूर पानी के इस्तेमाल के बारे में एहतियात से करना है।
जी, वर्ल्ड बैंक ने जी ट्वेंटी देशों पर एक रिपोर्ट में भारत के तेज विकास की तारीफ की है और कहा है कि भारत सैंतालीस साल का काम छह साल में पूरा कर लेता है। आपकी क्या राय है इसे लेकर?
आ, हम देखते हैं कि इंडिया हम हम देखते हैं कि इंडिया अपने इक्तिसादी बहुत एम्बिशियस है और वो दुनिया को दिखाना चाहते हैं कि क्या क्या तिजारती मौक़े हैं। हम इन शोबे में इंडिया के साथ तआवुन करने के लिए तैयार हैं।
जी, और अंत में जाते जाते एक सवाल मार्गरेट आपसे यही कि भारत में सफलता के साथ जी ट्वेंटी का आयोजन अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर क्या भारत की साख को बढ़ाएगा? इसके बारे में आपका कोई विचार?
दूसरे शब्दों में बताइए।
जी जी, इसका अर्थ यह है कि जो जी ट्वेंटी का आयोजन भारत में हो रहा है, क्या इंटरनेशनल लेवल पर भारत की प्रेस्टीज को यह आयोजन और बढ़ाएगा?
हम देखते हैं कि इन, इंडिया बहुत अच्छे किरदार अदा कर रहे हैं इस जी ट्वेंटी में और हम इन एग्जाम्पल देखकर अपना इंस्पिरेशन भी मिला कि हम भी मेज़बान कर सकते हैं।
जी, और अंत में जाते जाते आपसे बस यही सवाल कि आने वाले समय में वर्ल्ड के ऑर्डर में भारत और अमेरिका को आप दो महाशक्तियों के रूप में एक साथ देखते हैं क्या?
जैसे मैंने कहा, इंडिया और अमेरिका के रिश्ता जो है वो बेहतर से बेहतर होती रहती है और हमारे मुश्तरक मुफादात बहुत है, इसलिए हम बड़े पैमाने पर तआवुन करने के लिए तैयार हैं।
ठीक है, और इससे पहले हम ये शो क्लोज करें, कोई संदेश आप देना चाहेंगी?
आ, हम आ, इंडिया में आने पे आ, बहुत खुशी है। आ, इंडिया के साथ तआवुन करना चाहते हैं और हम ये जी ट्वेंटी फोरम पे दुनिया के सबसे बड़े इकोनॉमीज के साथ काम करने के लिए तैयार है।
चलिए, और मैं इससे पहले आपका शुक्रिया अदा करूं, मुझे पता है आपके पास समय की कमी है, हमारे बहुत से दर्शक आपको देख रहे हैं और उन्हीं के बीच से एक सवाल आया है कि इतनी अच्छी हिंदी और उर्दू आपने सीखी कहां से?
इंडिया से ही।
इंडिया में किस जगह से सीखी आपने?
जैसे आपने कहा, मैं मुखर्जी नगर में रह रही थी।
अच्छा, केवल कम्युनिकेशन से आपने सीखा या किसी इंस्टीट्यूशन में एडमिशन लेकर सीखा?
आ, वो भी है। आ, ए, मैंने एक खास कार्यक्रम ले लिया उत्तराखंड में, एक लंडूर लैंग्वेज स्कूल है, उसका पढ़ाई बहुत अच्छी है।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया मार्गरेट, News18 पर आपने बहुत समय दिया और खुलकर के सब, सभी सवालों का आपने जवाब दिया। Thank you so much for coming here.
Thanks very much.